नमस्कार, जय हिंद साथियों, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। बहुत महत्वपूर्ण खबर आपके लिए लेकर आया हूँ कि विवाह समारोह अगर करना है तो उसमें किसी भी प्रकार की कोई भी अव्यवस्था होती है, जैसे कि आग लग जाता है पंडाल में, या कोई चोरी हो जाता है, भूकंप आ जाता है, या किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, यानी किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या होती है अगर विवाह समारोह में, तो उसका क्लेम मिलेगा और क्लेम एक महीने के भीतर मिलेगा और जो भी घटना घटी है उसे सात दिन के भीतर दिखाना होगा बीमा पॉलिसी के पास। तो कहने का मतलब कि जो वेडिंग इंश्योरेंस है जिसकी मैं आज चर्चा करने वाला हूँ, ये क्या है, ये क्या अभी दुनिया में, भारत में ये पहली इस तरह की कोई इंश्योरेंस है या अभी इसके पहले इंश्योरेंस चल रहा था? तो देखिए, अगर आपको जानकारी नहीं थी तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि होता क्या है कि कभी-कभी लोगों को डर रहता है कि हम जो कार्यक्रम कर रहे हैं, विवाह कर रहे हैं, फंक्शन कर रहे हैं, उसमें किसी भी प्रकार की कोई घटना घटेगी तो उसका जिम्मेदार कौन होगा। तो इसी को ध्यान में रख करके ये इंश्योरेंस शुरू किया गया है, नाम है वेडिंग इंश्योरेंस। तो वेडिंग इंश्योरेंस क्या होता है, हमने लिखा है अब शादी में किसी भी प्रकार का नुकसान होने पर पूरा हर्जाना मिलेगा। पूरा हर्जाना का मतलब जिस प्रकार का नुकसान हुआ है। तो इसकी क्या प्रक्रिया है ये हम आपको समझा देते हैं, ध्यान से समझिएगा। देखिए, इसमें होता क्या है कि वेडिंग इंश्योरेंस हर अलग-अलग कंपनियां, जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक भी करती है, एचडीएफसी, अन्य कंपनियों के माध्यम से होता है वेडिंग इंश्योरेंस। आप जाएंगे ऑनलाइन चेक करेंगे तो मिल जाएगा वेडिंग इंश्योरेंस। इसमें होता क्या है कि जैसे मान लीजिए कि आपको आ, मतलब आपको अपने बच्चे का या किसी का भी विवाह करना है, तो विवाह जब भी करना है विवाह, उससे दो साल के पहले आप इस पॉलिसी को ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं एक तारीख लिख दे रहा हूँ, अभी आज की तारीख क्या है, आज है मान लीजिए पंद्रह पंद्रह दिसंबर दो हज़ार तेईस। पंद्रह दिसंबर 2023 को आप इस पॉलिसी को ले रहे हैं, तो इसकी जो अधिकतम मैच्योरिटी होगी वो होगी चौदह बारह दो हज़ार पच्चीस, यानी कि दो वर्ष, दो वर्ष के लिए ये पॉलिसी होती है। यानी जब भी आप इस इंश्योरेंस को, इंश्योरेंस कवर लेंगे, जब भी आप इंश्योरेंस करवाएंगे इसका, तब से लेकर के दो वर्ष के भीतर आपको विवाह करना है। क्योंकि जब भी आप इंश्योरेंस करवाएंगे उसमें पूरा डिटेल लिखना होगा कि किसका किसका विवाह होना है, यानी लड़की का नाम, लड़के का नाम, पूरा बायोडाटा, पूरा डिटेल रहेगा। तो उसमें ये डेट नहीं फिक्स रहेगा कि आपको विवाह कब करना है, कहाँ करना है, ये कोई फिक्स नहीं है। लेकिन दो साल के भीतर पॉलिसी लेने के बीच में कभी भी विवाह समारोह कार्यक्रम हो सकता है। जब विवाह समारोह कार्यक्रम होगा, जिस तारीख को होगा, उसका डिटेल देना होगा। तो ये कार्यक्रम दो वर्ष के भीतर लेना है, करना है। दो वर्ष के बाद करेंगे तो ये काम नहीं करेगा, यानी इसकी समय सीमा क्या है, दो वर्ष। अब देखिए, जैसे कार्यक्रम हुआ, मान लीजिए इस पंडाल में ये कार्यक्रम हुआ, अब इसमें क्या हो गया कि आग लग गई, आग लग गई और नुकसान हो गया, तो कितने का नुकसान होगा, इसका, इसको प्रमाणित कौन करेगा? तो जितने का नुकसान हुआ है उसका पूरा लिखित विवरण होना चाहिए। जैसे कि पूरा पंडाल अगर जल गया है ना, तो उसका क्या है, या किसी का सामान चोरी हो गया या मारपीट के चक्कर में कुछ हो गया, तो मतलब जो भी घटना घटती है उसके लिए पुलिस केस होगा, पुलिस आएगी, इंक्वायरी करेगी, वो प्रमाणित करेगी कि हाँ वाकई में ये घटना यहाँ पे घटी है, तब जा कर के ये बीमा, जो बीमा हुआ है जिस कंपनी के पास, वहाँ हम जा सकते हैं सात दिन के भीतर। यानी जो घटना घटेगी सात दिन के भीतर हमें जाना है। ये सारा काम करवा के, कौन सारा काम? पुलिस केस, पूरा डिटेल, कितना खर्चा हुआ, मतलब कितने का नुकसान हुआ, ये एकदम लिखित प्रमाण के साथ वहाँ पे पहुँचना है। और जैसे ही वहाँ पहुँचेंगे फिर तीस दिन की इसमें समय सीमा दी गई है, तीस दिन के भीतर क्लेम आपको मिलेगा, यानी कि जितने का नुकसान हुआ है उतना पूरा। अब प्रश्न ये उठता है कि ये जो बीमा पॉलिसी है, इंश्योरेंस है, ये कितने का है? इसकी कोई फिक्स अमाउंट नहीं रखा गया है कि इतने का ही है। इसमें सिर्फ ये बात बताई गई है कि जितना शादी का खर्च आएगा, जो भी खर्च आता है उस खर्च का दो परसेंट, लगभग दो परसेंट से कम या दो परसेंट के आसपास। जैसे मान लीजिए कि अगर दस लाख की शादी है, आपसे पूछा जाएगा कि कितने की आप शादी करेंगे, तो आप बताएंगे कि मेरा बजट जो है वो लमसम दस लाख के आसपास है, ठीक, दस लाख। तो अब दस लाख का दो परसेंट कितना होता है? दस लाख का दो परसेंट होगा बीस हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये। यानी इस पॉलिसी को लेने के लिए आपको बीस हज़ार रुपये, इससे कम ही, या मान लीजिए बीस हज़ार रुपये ही आपको खर्च करना होगा। बीस हज़ार रुपये खर्च करके दो साल के लिए आप कवर ले सकते हैं। दो साल के बीच में कभी भी विवाह करेंगे, कार्यक्रम करेंगे, अगर कार्यक्रम सकुशल हो जाता है, कोई समस्या नहीं होती तो अच्छी बात है। यदि कोई समस्या होती है, चोरी होती है, आग लग जाती है, भूकंप से कोई नुकसान हो जाता है, आपस में मारपीट कर लेते हैं, उससे कोई नुकसान होता है, यानी किसी भी प्रकार का कोई नुकसान होता है, तो पुलिस केस के बाद, पुलिस वेरीफाई करने के बाद वो पूरी डिटेल बीमा पॉलिसी के पास जाएंगे और सात दिन के भीतर जाएंगे और इक्कीस दिन के भीतर पूरा क्लेम मिलेगा। ठीक, तो यही पूरी प्रक्रिया है वेडिंग इंश्योरेंस में। तो वेडिंग इंश्योरेंस मुझे लगता है कि लोग इतना खर्च करते हैं तो एक जो रिस्क रहता है, एक डर रहता है, वो डर इस इंश्योरेंस से ख़त्म हो जाएगा। अब जैसे मान लीजिए कि आप शादी में खर्च करना चाहते हैं लमसम पाँच हज़ार, पाँच लाख रुपए, तो पाँच लाख का दो परसेंट कितना हुआ? दस हज़ार। दस हज़ार की पॉलिसी आराम से खरीदी जा सकती है, वो भी दो साल के लिए। अब जैसे ही बड़ा होगा, मतलब शादी का खर्च, वैसे ही इसमें रकम बढ़ती जाएगी। अब पचास लाख की शादी है तो पचास का दो परसेंट, एक करोड़ की है तो एक करोड़ का दो परसेंट, चार लाख की है तो चार लाख का दो परसेंट। एक अच्छा, इसमें झूठ लोग बोलते हैं कि झूठ भी बोला जा सकता है कि शादी हम खर्च करेंगे चार लाख की, बता देंगे दस लाख की, तो क्या होगा? तो झूठ भी बोल सकते हैं, लेकिन जब झूठ बोलेंगे बताएंगे परसेंट आपको देना होगा, तो आप तो पहले ही दे चुके हुए हैं। जबकि नुकसान तो निश्चित रहेगा, जितने का नुकसान रहेगा वो तो वेरीफाई करेगी ना पुलिस, पूरा वहाँ प्रमाणित होगा कि इतने का नुकसान हुआ है, उतना ही क्लेम मिलेगा जितने का नुकसान हुआ है। तो झूठ बोल करके आप करोड़ बता देंगे तो उसका दो परसेंट तो पहले ही आपको देना पड़ गया। तो इसलिए झूठ वगैरह यहाँ पे नहीं चलता, वास्तविक बात बताई जाएगी और एक <clears throat> मोटा मोटा एक अनुमान लगाया जाता है कि इतना होगा। यही था वेडिंग इंश्योरेंस। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आप इसी तरह की किसी और टॉपिक वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट करिएगा, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, नमस्कार।